ये हमारा स्कूल के लिए भी होगा या हम कोई और चीज़ के लिए भी कर सकते हैं, पर ये ख़ास तो स्कूल के लिए करेंगे यूज तो अच्छा रहेगा, क्योंकि हमने इसमें डिज़ाइन भी स्कूल टाइप वाली ही दी है। ये बस टाइप है एक, इसके व्हील है, ये आइज़ है, ऐसा ये दोनों तरफ से रहेगा ऐसा ही सेम। ये बीच में एक ये जो है इसका शोल्डर के लिए, ये हम इसको शोल्डर में बेल्ट टंगा सकते हैं और कहीं पे भी ले जा सकते हैं। इसमें हम टिफ़िन, अपना स्कूल का बॉटल कुछ भी रख सकते हैं, ऐसा होगा। इसमें हम एक ही पाउच रख, एक ही पॉकेट रखेंगे जो हमारा मेन रहेगा कंपार्टमेंट। यहाँ पे काफ़ी बड़ा स्पेस है इसका। <clears throat> ये ऐसा ऐसे ही न्यू न्यू बैग की वीडियो देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो मैंने ये ऐसे दो पल्ले ले लिया हूँ, ये हमारे प्लेन थे, इस पे मैंने प्रिंटिंग करवाया हूँ ये बस डिज़ाइन में। ये इसके व्हील है और ये आइज़ है, ये इसकी स्माइल है। सेम ऐसे ही इस साइड भी है। ये दो पल्ले है, ये अलग से प्रिंटिंग कराया हुआ है, स्क्रीन प्रिंटिंग। ये प्रिंटिंग कराने के लिए आपको ये ऐसा कराना है बिल्कुल तो 10 से 15 रुपये लगते हैं ऐसी प्रिंटिंग के लिए। इसमें कुछ भी करा सकते हैं हम, या तो सिर्फ आपको नाम लिखवाना है, क्वांटिटी में रहेगा ज़्यादा तो 2-3 रुपये में हो जाता है। इस जैसी इसमें लिखा हुआ है नाम, सिर्फ ऐसा इतना ही लिखवाना है तो 2-3 रुपये में हो जाता है। ये ऐसा रहेगा। ये दो पल्ले है और मैंने इसमें वायर मार के पहले ही अभी इसको तैयार कर लिया हूँ। ये मेरा इसमें ये सिल्वर कलर का है, <clears throat> इस पर पन्नी चढ़ा के। अब इसके लिए अब हम चैन पट्टी और वो ये अब मैं दो चैन पट्टी ले लूँगा। चैन पट्टी का साइज़ रखेंगे हम ऐसा, लंबाई में रहेंगी इसकी 18 इंची लंबाई है, 2 इंची चौड़ाई है इसकी। इसके ऊपर हम ये 1 इंची और 18 इंची लंबाई है इसकी, ये पट्टी लगा देंगे इसमें, जिससे ये थोड़ा अच्छा दिखेगा डिज़ाइन। यहाँ पे ऐसी इसमें पूरा फोल्ड मार के ये ऐसा मेरा बन गया है। <clears throat> ये हमने इसमें पट्टी लगा दी है जिससे ये ऐसा दिखेगा, थोड़ा अच्छा दिखने लगेगा। अब यहाँ पे हम एक चैन लगा देंगे। ये जो एक ऊपर सिलाई हो गई है, इसके बाद अब यहाँ एक चैन लगा देंगे। सेम 18 इंची की ले लेते हैं।
ये हमारी बन गई चैन पट्टी। इसके अंदर एक रनर डाल लेंगे। ये इसमें हमने रनर डाल लिए। रनर डालने के बाद एक बेल्ट ले लेंगे जो हमारा शोल्डर के लिए रहेगा। इसकी लंबाई रखेंगे हम 48 इंची, 48 इंची रहेगा। और इसमें ये एक ऐसी एच कड़ी सिल लेंगे जो बीच में से डाल के ऐसी सिल जाएंगी। और एक ये याली ले लेंगे डी बक्कल, ये ऐसा सिंगल वाला रहेगा। इसके अंदर 3 इंची की ऐसी डाल के रख देंगे और इसके अंदर ऐसी पुरा लेंगे, जिससे ये हमारा एडजस्टेबल बन जाएगा। ये एडजस्टेबल यहाँ से एक बार डाल दिए, ये दूसरी बार डाल दिए, ये हमारा एडजस्टेबल हो गया तैयार। देख सकते हैं ये ऐसा बन गया। इसको यहाँ से एडजस्ट करेंगे, ये लंबा होते जाएगा। ये एक बॉर्डर ले लेंगे। बॉर्डर का साइज़ रखेंगे हम, इसकी लंबाई रहेंगी हमारी जो रहेंगी 23 इंची रहेंगी और इसकी चौड़ाई 4.5 इंची की। इसको ये चैन पट्टी ले लेंगे और ये इसको बीच में रखेंगे। ये हमारा जो है ये एक साइड का इसका ये इसके चैन पे रख लेंगे। चैन पे रखने के बाद ये इसको उल्टा इस पर एक सिलाई मार देंगे उल्टा रख के। ये बीच में आ जाएगा हमारा बेल्ट पूरा। ये एक साइड हो गया हमारी सिलाई, देख सकते हैं। ऐसे ही है दूसरे तरफ भी चैन पट्टी रखेंगे पहले, फिर ये जो बेल्ट है इसका ये दूसरा साइड रखेंगे और इसके ऊपर ये बॉर्डर रख के सिलाई कर देते हैं। ये हो गया हमारा पूरा, देख सकते हैं ऐसी राउंड तैयार है। इसके अंदर अब हम जो शुरू में ये लिए थे इसके सामना पल्ला और ये बैक पल्ला ऐसा, इसको एक साइड पहले एक साइड ऐसा सिल लेंगे और ये हमारा ये जो है इसको बदल लेंगे, ये वायर वाला लगा के लगाएंगे इसमें।
ये एक साइड का हो गया, ऐसे ये दूसरे साइड भी लगा लेते हैं <clears throat> same. ये हो गया हमारा फाइनली ऐसा तैयार। अब इसको हम पलटी कर लेते हैं। ये हमारा ऐसा बन गया है पूरा फाइनली, देख सकते हैं इस साइड से, ये दूसरे साइड से। इसके अंदर एक पॉकेट रख दी हमने, बस सिंपल था। इसमें हम अपना कुछ भी रख सकते हैं, अपना स्कूल का tiffin bag या टिफ़िन बॉक्स, कुछ भी, बॉटल, सब कुछ ही आ जाएगा इसमें। ऐसा होगा। ये हमारा शोल्डर के लिए टंगाने के लिए रखेंगे, ये एडजस्टेबल होएगा। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी, आसानी से समझ आई होगी। वीडियो को लेकर कोई सवाल या सुझाव है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना।